नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों आप सभी लोग का Bihar SI PT और इन्फोर्समेंट ईएसआई का प्रैक्टिस डेली बेस पे चलाया जा रहा है। आपका इन्फोर्समेंट ईएसआई का प्रैक्टिस डेली बेस पे चल ही रहा है, लेकिन आपको पता ही होगा एग्जाम डेट आपका इन्फोर्समेंट ईएसआई का आ चुका है। 6 अगस्त को आपका यहाँ पे एग्जाम है। तो आ, देखा जाए फाइनली तो बहुत ही नज़दीक आपका एग्जाम है, यानी दिन पर दिन देखा जाए तो एक एक दिन आपका यहाँ पे ख़त्म भी हो रहा है। और प्रैक्टिस आप सब लोग डेली बेस पे करते रहिए। आपका यहाँ पे देखा जाए तो पीडीएफ अगर आप डाउनलोड कर लेते हैं तो आप रिवीजन बहुत ही बेहतर तरीके से करेंगे, डिटेल भी मिलेगा आपको, ठीक है। वैसे मैं आपको डेली बेस पे एक प्रैक्टिस सेट करवा ही रहा हूँ, आप अपना इसको डेली बेस पे चेक करते रहिए। और रही बात Bihar SI PT का, तो उसका भी एग्जाम डेट आ गया है, उसका भी एक वीडियो आएगा और आप सभी लोग एकदम लग जाइए अब बेहतर तरीके से। तो चलिए सेट को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से किसे वीजा द्वारा फेडरल बैंक सहित बैंक के कार्ड धारकों के लिए लॉन्च किया गया है, बताइएगा। इसका उत्तर हो जाएगा option B, Visa secure. Note करिएगा, बी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा सांसद अमर सिंह का निधन हो गया, वे किस राजनीतिक दल से संबंधित है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा समाजवादी पार्टी से वो संबंधित है, नोट करिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है सूची वन और सूची टू को सुमेलित करके बताना है। तो देखिए जन्म, जन्म देखा जाए तो आपका लुम्बिनी यानी यहाँ पे पांचवें में मैच करेगा, और यानी लुम्बिनी यानी बुद्ध का जन्म हुआ था। और बात करें महा महाभिनिष्क्रमण, तो ये आपका चला जाएगा कपिल वस्तु जो गृह त्याग था। और बात करें हम महाबोधि, तो ये आपका गया हो जाएगा। और बात करें धर्म चक्र प्रवर्तन, तो ये आपका सारनाथ चला जाएगा। और बात करें यहाँ पे यहाँ पे कि महापरिनिर्वाण, तो ये आपका चला जाएगा कुशीनगर, ठीक है। तो इस तरीके से आप जब इसको मैच करेंगे तो ऑप्शन आपका बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, आप सभी लोग एक एक क्वेश्चन को शुरू से अंत तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि हाँ क्या डेली बेस पे क्वेश्चन चेंज हो रहा है और पैटर्न क्या है। संगम काल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण नगर कौन था? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पुहार। देखिए पुहार संगम काल का प्रसिद्ध नगर कावेरी नदी पर था। पुहार में इंद्र का उत्सव मनाया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसके शासनकाल के दौरान चोल साम्राज्य अपने उच्चतम शिखर तक विस्तृत एवं विकसित हुआ, वो कौन सा समय था? तो इसका उत्तर राजेंद्र प्रथम के समय में, नोट करिएगा, बी उत्तर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गीत गोविंद ग्रंथ के लेखक जयदेव किस शासक के दरबारी कवि थे, बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए लक्ष्मण सेन। देखिए लक्ष्मण सेन के शासक काल में बख्तियार खिलजी ने बंगाल पर आक्रमण किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा? इंपॉर्टेंट है।
तो आराम शाह ने बैठा था, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। देखिए गुलाम वंश का शासक कुतुबुद्दीन ऐबक था, इसे कुतुब मीनार की नींव डाली थी, आप सभी को पता ही होगा, आप सभी लोग को याद भी होगा। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान द्वारा अंतिम रूप से गुलाम तुर्कों के गुट चालीसा को समाप्त किया गया? तो इसका उत्तर हो जाएगा बलबन के द्वारा, आंसर आपका सी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है कि हमीद बाकायको किस देश के नए प्रधानमंत्री निर्वाचित हुए हैं? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आइवरी कोस्ट, याद रखिएगा बी उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अंग्रेज दूत कैप्टन हॉकिंस एवं सर टॉमस रो किस मुगल बादशाह के दरबार में आए थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा जहांगीर के। देखिए कैप्टन हॉकिंस अप्रैल 1609 में, याद रखिएगा 1609 में आगरा दरबार में आए थे तथा सर टॉमस रो 1615 में भारत में आए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक ने ट्रांस यूनियन के सहयोग से एमएसएमईएस के लिए किस नाम के एक नॉलेज पोर्टल लॉन्च किया है, बताइए। तो सही आंसर देखा जाए ग्यारह का तो ऑप्शन डी हो जाएगा, नोट करिएगा। अगला क्वेश्चन, यहाँ पे देखिए सूची वन और सूची टू के बारे में पूछा गया है, तो आप सभी लोग बताइएगा कि कार्नवालिस आपका चला जाएगा न्यायिक तथा रेवेन्यू प्रशासन का पृथक्करण, ठीक है, तीसरे में चला जाएगा। और बात करें वेलेजली के तो ये आपका सहायक संधि चला जाएगा। विलियम बैटिंग तो ये आपका चला जाएगा प्रांतीय न्यायालयों की समाप्ति, ठीक है, इसमें। और बात करें यहाँ पे हम डलहौजी के बारे में तो व्यापगत का सिद्धांत, तो इस तरीके से बारह का उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि जहां केवल कायरता और हिंसा के बीच चुनाव करना हो तो वहां मैं चाहूँगा कि अपनी बेइज्जती को असहाय नज़रों से देखने के बदले भारत अपनी प्रतिष्ठा की रक्षा के लिए हथियारों का सहारा ले, यह कथन किसका है, बताइएगा। तो यह कथन देखा जाए तो ऑप्शन डी हो जाएगा महात्मा गांधी का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए अगला क्वेश्चन है कि किस व्यक्ति ने गांधी जी के नमक सत्याग्रह की तुलना नेपोलियन की पेरिस यात्रा से की थी? चलिए बताइएगा क्वेश्चन नंबर चौदह का उत्तर क्या होगा। देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सुभाष चंद्र बोस। देखिए आप सभी लोग नोट करिएगा कि नेताजी ने एलवा से पेरिस की यात्रा तथा मुसोलिनी का मिलन रोम की यात्रा से गांधी जी के साबरमती से डांडी की यात्रा का तुलना किया था। ठीक है, आंसर आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कहता है 1908 में बाल गंगाधर तिलक को छह वर्ष के लिए निम्न में से किस जेल में बंदी बना करके रखा गया था?
तो देखिए पंद्रह का उत्तर आप जब करेंगे तो मांड मांडले जेल वर्मा हो जाएगा, आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। देखिए यरवदा जेल पुणे में महात्मा गांधी को रखा गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन, गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन स्थगित करने का प्रमुख कारण क्या था? तो राइट आंसर देखा जाए 16 का तो ऑप्शन ए हो जाएगा, आंदोलन का हिंसात्मक हो जाना। नोट करिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे क्वेश्चन हो जाता है। ठीक है, 16 का उत्तर आपका ए हो जाएगा। अब यहाँ से प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि चौरा चोरी जो हिंसा हुआ था वो गांधी जी कब, तो 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा हिंसा के बाद गांधी जी ने ये बात कही थी। अगला क्वेश्चन, ब्रिटेन स्थित कम कंपेरिटेक संस्था द्वारा दुनिया के सबसे अधिक सर्विलांस वाले शहरों के एक सर्वेक्षण में सीसीटीवी सर्विलांस कैमरों की संख्या के साथ शीर्ष 20 शहरों की सूची में किस भारतीय शहर को सोलहवां स्थान मिला है? तो ये आपका हो जाएगा हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, टैगा अथवा कोणधारी वन प्रदेश में मिलने वाली सबसे महत्वपूर्ण मृदा कौन सी है? इसका उत्तर हो जाएगा आपका पॉडजोल। नोट करिएगा, डी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। रबड़ किस जलवायु का पौधा है? तो ये आपका देखा जाए रबड़ तो आपका भूमध्य रेखी का हो जाएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। पालघाट दर्रा निम्न में से किन दो राज्यों को जोड़ता है? तो पालघाट याद रखिएगा केरल और तमिलनाडु हो जाएगा, आंसर आपका ट्वेंटी का ऑप्शन ए हो जाएगा। अगर बात करें हम थालघाट के बारे में तो ये नासिक एवं मुंबई के बीच का संपर्क मार्ग है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी वन कहता है फ्रांस द्वारा भारत को आपूर्ति की गई पांच राफेल के संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, इन पांच विमानों में दो एक्स सीटर और तीन दो सीटर हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, तमिलनाडु के आ, कहता है तो ये तमिलनाडु के तटीय भागों में जाड़ों में वर्षा की प्राप्ति निम्न में से किससे होती है? तो ये आपका देखा जाए तो ऑप्शन ए हो जाएगा उत्तरी पूर्वी मानसून। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण निम्न में से किस वर्ष हुआ था? तो देखिए ये आपका उन्नीस सौ चौरा सॉरी अठारह सौ चौरासी में हुआ था, आंसर आपका ट्वेंटी थ्री का डी हो जाएगा। निम्न में से कौन सी जलधारा यूरोप का गर्म कंबल के उपनाम से जानी जाती है? बताइए। ट्वेंटी फोर, तो इसका आंसर आपका गल्फ स्ट्रीम हो जाएगा, आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। ठीक है, नोट करिएगा। अगला क्वेश्चन, बुर्जिल तथा जोजिला दर्रे निम्न में से किस राज्य में स्थित हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर, याद रखिएगा बी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स, इसमें आपको सुमिलित करके बताना है। चलिए देखते हैं। आपका फीकी झील ये आपका चला जाएगा महाराष्ट्र में, और हाइटिंग झील ये आपका चला जाएगा उड़ीसा में, एक एक चीज़ को देखिएगा। और जयसमंद झील आपका चला जाएगा राजस्थान।
और बात करें हम पेरियार झील, तो ये सभी को पता ही है पेरियार झील कहाँ पे है, तो केरल में है। और नागिन झील, जितना नाग नागिन आता है ये सब आप मारिएगा जम्मू कश्मीर, ठीक है। एक शेष नाग आता है, मतलब बहुत सा जो सांप वगैरह जिस तरीके से नाम आता है ना, तो आप जम्मू कश्मीर मारिएगा तो आपका आंसर यहाँ पे सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय मूल के किस व्यक्ति को ब्रिटिश संसद हाउस ऑफ लॉर्ड के लिए चुना गया है? लॉर्ड्स। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रेम सिक्का। याद रखिएगा बी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? इनमें से बताना है कि कौन सा कथन है जो आपका सत्य है, तो उत्तर आपका बी हो जाएगा। स्थित बी उच्च ज्वार तथा सूर्य ग्रहण की स्थिति को दर्शाती है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस मंच ने अपनी वेबसाइट पर आत्मनिर्भर भारत के लोगों को डिजाइन करने की प्रतियोगिता शुरू की गई है? तो आप सभी लोग वेबसाइट का नाम याद रखिएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा my government dot in. Correct answer आपका बी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ये आपका मैथ्स का क्वेश्चन है तो इसको मैं स्किप करूंगा, जीएस पे आऊंगा। संविधान के आधारभूत ढांचे को सुरक्षित रखने का सिद्धांत सर्वोच्च न्यायालय ने किस मामले में प्रतिपादित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा केशवानंद भारती मामला 1973। आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, किस प्रकार के विधेयक पर संसद के दोनों सदनों में मतभेद हो उसे दूर करने के लिए राष्ट्रपति दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है? तो इसका उत्तर आपका ए हो जाएगा, साधारण विधेयक। याद रखिएगा ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य ने सरकार के चार वर्ष पूरा होने पर रक्षाबंधन के अवसर पर सरकारी बसों में महिलाओं को मुफ्त यात्रा रिया, रिया, रियायत देने की घोषणा की है? ये तो पता ही होगा, तैंतीस का उत्तर आपका हो जाएगा उत्तर प्रदेश, यूपी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति किस देश की न्याय प्रणाली से प्रेरित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा कनाडा। नोट करिएगा, बी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायिक कामकाज के लिए किस भाषा का इस्तेमाल किया जाता है? थर्टी फाइव, तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा अंग्रेजी। याद रखिएगा सभी लोग, बी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा थर्टी फाइव का, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायिक कामकाज के लिए अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत पदच्युत होने वाली पहली सरकार किस राज्य से संबंधित है? तो ये आपका संबंधित है केरल उन्नीस सौ उनसठ के द्वारा। बी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। एक नैनो सेकेंड में होते हैं, तो याद रखिएगा दस के power minus nine second, answer आपका डी हो जाएगा।
किस राज्य में स्थित बनास डेयरी पशु गोबर से सीएनजी का उत्पादन करने के लिए एक अभिनव परियोजना लॉन्च किया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा गुजरात राज्य। याद रखिएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा। प्रकाश की चाल सबसे पहले ज्ञात की गई थी किसने? आ, तो ये देखिए किया था किसने, तो आंसर आपका हो जाएगा रोमर ने। देखिए एडिसन ने बल्ब का आविष्कार किया था, यह तो सभी को पता ही होगा। अगर बात करें हम यहाँ पे ट्रांसफार्मर का आविष्कार किसने किया था, तो फैराडे ने किया था। और कब किया था, तो मतलब वो निवासी कहाँ के थे, तो ब्रिटेन के थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन, पराश्रव्य तरंगों की जो आवृत्ति होती है वो बताना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा बीस हजार हर्ट्ज से अधिक, यानी चालीस का उत्तर देखा जाए तो आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, किसी पेंडुलम की लंबाई दुगनी कर देने पर उसका जो आवर्त काल हो जाएगा क्या हो जाएगा? दो गुना, चौवालीस गुना वही रहेगा या करने में दो गुना बढ़ जाएगा। तो इस तरीके से जब आप इसका आंसर करेंगे तो आंसर आपका डी हो जाएगा। दूर दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को, तो आंसर हो जाएगा निकट की वस्तुएं नहीं दिखाई देती हैं। उत्तर इसका बी हो जाएगा। ये देखिए उल्टा होता है, अगर दूर दूर दृष्टि दोष हुआ है तो निकट की चीज़ें नहीं दिखेगा, अगर निकट दृष्टि दोष हुआ है तो दूर की चीज़ें नहीं दिखेगा, इसमें उल्टा होता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी ई कॉमर्स कंपनी अपने सामर्थ्य कार्यक्रम के माध्यम से भारत में कारीगरों का समर्थन कर रही है? तो इसका उत्तर आपका फ्लिपकार्ट हो जाएगा, ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, पूर्ण सूर्य ग्रहण का अधिकतम समय कितना सेकंड होता है? तो 45 का उत्तर हो जाएगा 460। ठीक है, 460 यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, लाल कमल का फूल हरे प्रकाश में देखने पर दिखाई देगा। अगर आप लाल कमल का फूल हरे प्रकाश में जब देखेंगे तो ये काले रंग का दिखाई देगा, यानी आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रत्यावर्ती धारा को दृष्ट धारा में परिवर्तित किया जाता है किसके द्वारा? तो ये आपका किया जाता है रेक्टिफायर के द्वारा, आंसर आपका सी हो जाएगा। देखिए अगर हम बात करें ट्रांसफार्मर की खोज माइकल फैराडे ने कब किया था, तो 1831 में किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है किस पर? तो ये आपका आधारित है परमाणु क्रमांक पर, आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्य जीवन में प्रयोग की जाने वाली निम्न धातुओं में कौन मिश्र धातु नहीं है? पचास का, तो देखिए पचास का जब आप आंसर करेंगे तो आपका तांबा हो जाएगा, आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। सभी लोग को क्वेश्चन यहाँ पे नोट करना पड़ेगा क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका यहाँ से बन जाता है। किसी द्रव्य को वाष्प में परिवर्तित कर दूसरे स्थान पर भेजने व फिर उसे ठंडा कर द्रव्य में परिवर्तित कर लेने की प्रक्रिया कहलाती है।
तो इसका उत्तर हो जाएगा आसवन। क्या हो जाएगा? आसवन आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। कौन सा देश अरब क्षेत्र में परमाणु ऊर्जा का उत्पादन करने वाला पहला देश बन गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात। बी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है तिरपन, कहता है रस, रस्किन बॉन्ड द्वारा जारी की गई a song of India book उनके साहित्यिक करियर के किस वर्ष को चिन्हित करता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा सत्तरवें। आंसर याद रखिएगा सत्तरवें हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारी जीभ का वह भाग जो मीठा स्वाद बताता है, ये तो सभी को पता ही होगा। आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, आगे का जो हिस्सा होता है जब आप टच करेंगे किसी चीज़ को तो वो आपको बताएगा कि मीठा स्वाद है। ठीक है, आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, यदि पिता ए रुधिर वर्ग एवं माता बी रुधिर वर्ग की है तो संतान कौन सा वर्ग लेके पैदा होगा, बताइए। तो इस तरीके से पचपन का आंसर आपका ए बी, ए बी तथा ओ, कोई भी हो सकता है। आंसर आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त में होता है क्या, कितना प्रतिशत प्लाज्मा कणिकाएं होता है, बताइए। देखिए साठ प्रतिशत आपका प्लाज्मा हो जाएगा और चालीस प्रतिशत आपका कणिकाएं हो जाएगा। तो इस तरीके से जब आप आंसर करेंगे तो ए उत्तर हो जाएगा। और ये याद रखिएगा कि ब्लड का पीएच मान सात दशमलव चार हो, सात दशमलव चार होता है। निम्नलिखित में से वह कौन सी कंप्यूटर स्मृति है जिसे आंकड़ों और प्रोग्राम के अल्पकालिक संग्रह यानी संग्रह संग्रहण के लिए प्रयोग किया जाता है, बताइएगा। तो इसका उत्तर आपका रैम हो जाएगा। रैंडम एक्सेस मेमोरी आपका इसका फुल फॉर्म होता है। अगर यहाँ पे रूम की बात करें तो रूम का क्या हो जाएगा, रीड ओनली मेमोरी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस अंग में रक्त शुद्ध होता है, बताइए। तो इसका उत्तर आपका देखिए हो जाएगा इंसुलिन, डी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। निम्न में से किस संगठन ने ध्रुवास्त्र नामक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल विकसित की है, बताइए। 59, तो इसका उत्तर देखिए हो जाएगा ऑप्शन बी DRDO, आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि किस देश के पूर्व राजा जुआन कार, कार्लोस ने अपने ऊपर लगे भ्रष्टाचार के आरोपों के बाद राजशाही की रक्षा हेतु अपने देश को छोड़ने का फैसला किया है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा स्पेन। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रम पर संसदीय समिति की सिफारिश के अनुसार किसी कर्मचारी को उसके रोजगार की समाप्ति पर दे ग्रेच्युटी के लिए न्यूनतम पात्रता अवधि कितनी है? तो इसका उत्तर एक साल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? One year. नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य बल किस क्षेत्र पर था, बताइएगा।
तो कृषि पर था, सभी को पता ही होगा। 62 का आंसर आपका बी हो जाएगा। देखिए प्रथम पंचवर्षीय योजना का मॉडल डोमर हेराल्ड पर तैयार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संचित कोष में निम्न में से कौन शामिल किया जाता है? तो सही आंसर देखा जाए तो आपका उपयुक्त सभी हो जाएगा। एक संपूर्ण कर आय, सभी प्रकार के ऋण और संपूर्ण गैर कर आय। तो इस तरीके से आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा, नोट करिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि शेयर बाजार में उस व्यक्ति को क्या कहा जाता है जो भविष्य में शेयर कीमतों में वृद्धि होने का अनुमान करता है और इसे देखते हुए भविष्य में बेचकर लाभ कमाने के उद्देश्य से शेयर की खरीदारी करता है। तो इसका जब आप आंसर करेंगे तो बुल हो जाएगा, बी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसे श्वेत पत्र कहा जाता है? श्वेत पत्र देखा जाए तो आपका सरकार द्वारा किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर जारी रिपोर्ट के अनुसार कहा जाता है, आंसर आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कक्षा छठी से ग्यारहवीं तक के स्कूली छात्रों के बीच विज्ञान को लोकप्रिय बनाने हेतु राष्ट्रीय स्तर पर यानी राष्ट्रीय स्तर का कार्यक्रम विद्यार्थी विज्ञान मंथन 2020-21 किसने शुरू किया है? विज्ञान मंथन। तो देखिए इसका उत्तर छाछठ का देखा जाए तो आपका हो जाएगा डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा यह शुरू किया गया है। निम्न में से कौन गरीबों की कथल कथकली के नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी ओटन तुल्ल। ओटन तुल्ल आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, धावक तुरंत धावक तुरंत ऊर्जा प्राप्त करने के लिए लेते हैं क्या? तो देखिए इसका उत्तर आपको पता ही होगा, सुक्रोज हो जाएगा, ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। राष्ट्रीय विकास परिषद यानी एनडीसी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ बावन में। एनडीसी एनडीसी के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, लोकसभा में मान्य विरोधी दल की मान्यता प्राप्त करने के लिए दल में कम से कम कितने सांसदों का होना आवश्यक है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा लोकसभा की कुल सदस्य संख्या एक बटा दस भाग होना चाहिए, आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन 72 है कि स्फिंक्स किस देश में स्थित है? तो ये आपका देखा जाए तो मिस्र में स्थित है, आंसर आपका सी हो जाएगा। अगर यहाँ पे तुर्की की राजधानी देखा जाए तो अंकारा तथा इसकी मुद्रा आपका लीरा है। स्वतंत्र भारत का पहला अंतरिम बजट उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रस्तुत किया गया था। इसे प्रस्तुत करने वाले वित्त मंत्री कौन थे? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी आर के सन्मुख सन्मुखम शेट्टी, बी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला question, Jim Corbett national park देश का पहला नेशनल पार्क है, इसे किस वर्ष स्थापित किया गया? तो ये आपका देखिए किया गया था 1936 में। देखिए यह उत्तराखंड में स्थित है, बाघ के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस संस्था ने भारतीय पूंजी बाजार की उपलब्धियों के उजागर करने हेतु प्रतिभूति बाजार का एक आभासी संग्रहालय स्थापित करने की घोषणा की है?
तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी सेबी। करेक्ट आंसर आपका 75 का ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार ने इंडियन प्रीमियम लीग यानी आईपीएल 2020 के तेरहवें संस्करण को किस देश में पुनर्निधारित करने, करने की अनुमति प्रदान की है? तो देखिए इसका उत्तर आपका हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात, यानी आपका उत्तर यहाँ पे सी हो जाएगा 76 का। अगला क्वेश्चन, गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए ये किया गया था उन सोलह सौ निन्यानवे में। देखिए आप सभी लोग याद रखिएगा कि गुरु गोविंद सिंह की हत्या नांदेड़ गोदावरी नदी पर गुल खां नामक पठान द्वारा किया गया था। आदि ग्रंथ की रचना गुरु अर्जुन देव ने किया था। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक आउटपुट डिवाइस नहीं है? तो आउटपुट के बारे में पूछा गया है तो स्कैनर, स्कैनर देखिए आपका आउटपुट नहीं है। आपका आ, देखा जाए 78, यहाँ पे देखिए स्कैनर आउटपुट भी है और स्कैनर, स्कैनर आउटपुट तो नहीं है, या वो है इनिंग है, ठीक है, चलिए इनपुट है। इंटरनेट पर सूचनाओं और आंकड़ों के आदान प्रदान के सिस्टम को क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन 79 का बी हो जाएगा प्रोटोकॉल, ठीक है, बी आपका उत्तर हो जाएगा। क्योंकि देखिए जो आपका ये स्कैनर है, आप जब यहाँ पे कोई चीज़ रहता है तो जब आप इन करेंगे, यहाँ पे मान लीजिए जब आप कोई फोटो स्टेट कराने जाते हैं तो वही ना होता है, उसका आउटपुट मतलब निकल कर आता है जब आप उसमें डालते हैं तब, यानी इनिंग करते हैं। जैसे माइक हो गया, माइक एक इनपुट डिवाइस है, और जो आपका स्पीकर हो गया, स्पीकर से आउटपुट निकलता है, मतलब आवाज़ निकलता है, तो इस तरीके से है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, इंटरनेट पर सूचनाओं और आंकड़ों के आदान प्रदान के सिस्टम को क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा option B protocol. Next question, 1917 की पहली रूसी क्रांति को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा फरवरी की क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्ध की मृत्यु के पश्चात प्रथम बौद्ध संगीति अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो ये आपका किया गया था महाकश्यप के द्वारा, आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, बोस्टन की चाय पार्टी घटना घटी किसमें? तो ये आपका घटा था 1773 में, आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, इल्बर्ट बिल के संदर्भ में क्या सही नहीं है? इल्बर्ट बिल बताइए। तो जब आप इसका आंसर करेंगे इल्बर्ट बिल के बारे में तो इसका उत्तर आपका सी हो जाएगा। ये बिल भारत में रह रहे ब्रिटिश नागरिकों के अत्यधिक विरोध के बावजूद बिना किसी सुधार के पास हुआ, यानी सी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। काकीनाडा रिफाइनरी निम्नलिखित में से किस नाम यानी किस राज्य में स्थित है? काकीनाडा, तो इसका उत्तर देखिए आपका डी हो जाएगा, आंध्र प्रदेश।
अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित को कालक्रम में सजाएं। 85, इसका उत्तर देखिए तीन दो चार एक, तीन दो चार एक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर्ण कमल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा 86 का ऑप्शन ए, सिनेमा के क्षेत्र में, याद रखिएगा। राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना कब की गई थी? तो ये आपका किया गया था 1828 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो इसका जब अब हम आंसर करेंगे तो ऑप्शन बी हो जाएगा, अनुच्छेद 21 प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के बारे में यहाँ पे कहा गया है। चाय, कॉफी तथा शीतोष्ण फलों के बाग सामान्यतः मिट्टी के क्षेत्र में लगाए जाते हैं, यानी कौन सी मिट्टी के क्षेत्र में लगाए जाते हैं? तो ये आपके लगाए जाते हैं पर्वतीय मिट्टी, आंसर आपका डी हो जाएगा। कथक भारत के किस क्षेत्र का मुख्य शास्त्रीय नृत्य है? तो ये देखा जाए तो आपका उत्तरीय भारत हो जाएगा, ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा विटामिन का जलीय विलयन गुलाबी होता है? तो इसका उत्तर विटामिन बी ट्वेल्व हो जाएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कहता है पवन ऊर्जा से विद्युत पवन ऊर्जा से विद्युत उत्पादन में कौन सा राज्य अग्रणी है? बताइए। इसका उत्तर देखिए तमिलनाडु हो जाएगा, बी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। मैथ्स हटाइए, आप मैथ्स अगर करना चाहते हैं तो आपको पीडीएफ डाउनलोड करना पड़ेगा। देखिए इसमें आपको सुमिलित करके बताना है, चलिए बताइएगा 94 का। तो देखिए आपका एनिमोमीटर चला जाएगा, पवनों का वेग आपको पता ही है, सिस्मोग्राफ आपका चला जाएगा भूकंप की तीव्रता, हाइग्रोमीटर चला जाएगा आर्द्रता, और बात करें बैरोग्राफ तो वायु दाब। तो इस तरीके से 94 का आंसर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, झीलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं लिम्नोलॉजी। क्या कहते हैं? लिम्नोलॉजी, लिम्नोलॉजी। अगला क्वेश्चन, थोरियम का सबसे बड़ा भंडारण कहाँ पे है? तो थोरियम, तो याद रखिएगा आंसर आपका भारत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानचित्र में पर्वत पहाड़ को किस रंग के द्वारा निर्धारित किया जाता है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा लाल। सतपुड़ा का सबसे ऊंचा भाग कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा धूपगढ़ चोटी, आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत निम्न में से किस स्थान पर प्रस्तावित महिला विश्व टीम स्क्वैश चैंपियनशिप से हट गया है? तो इसका उत्तर देखा जाए तो आपका ए हो जाएगा कुआलालंपुर मलेशिया, याद रखिएगा सभी लोग। अगला क्वेश्चन कि आईपीएल तेरह के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, बताइएगा। इसका आंसर डी हो जाएगा, एक दो तीन, तीनों कथन सही है। लीग का तेरहवां संस्करण उन्नीस सितंबर से शुरू होकर दस नवंबर तक चलेगा। प्रत्येक फ्रेंचाइजी के दस्ते का आकार चौबीस खिलाड़ी का रहेगा।
दुबई, अबू धाबी और शारजाह टूर्नामेंट आयोजित के तीन स्थान होंगे। ठीक है, आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। तो आप सभी लोग का यहाँ पे दोस्तों सौ क्वेश्चन समाप्त होता है। मेहनत लगता है आपको वीडियो प्रोवाइड कराने में। बस आप सभी लोगों से कुछ नहीं चाहिए, बस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपना कमेंट करके सुझाव दे सकते हैं अगर आपको कोई भी सुझाव देना है तो। तो चलिए अगले वीडियो में जल्द ही मिलते हैं। Bye bye.